नमस्कार दोस्तों, GK का टेस्ट पेपर शुरू करने से पहले हम बात करेंगे आज की बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ इरफान खान के बारे में, जिनका हाल ही में निधन हो गया। उनसे संबंधित एग्जाम में आपसे क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, एक छोटा सा क्विक रिव्यू बता रहा हूं मैं आपके लिए। इरफान खान साल 2011 में कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं। इकलौते ऐसे अभिनेता हैं जिन्हें एकेडमी अवार्ड मिला है। Slumdog Millionaire, Life of Pi के लिए उन्होंने अवार्ड जीते हैं। कांस फिल्म फेस्टिवल में उनकी फिल्म लंच बॉक्स के लिए सिने चॉइस अवार्ड भी मिला है। इरफान खान 2012 में बेस्ट एक्टर का नेशनल फिल्म अवार्ड भी जीते हैं। पान सिंह तोमर के लिए फिल्म फेयर क्रिटिक का बेस्ट एक्टर अवार्ड मिला है। तीन international Indian film academic award अपने नाम किए हैं। 2018 में हिंदी मीडियम के लिए इन्हें बेस्ट एक्टर का फिल्म अवार्ड मिला है। इस वीडियो के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमारे channel all exam guide guru 2.0 को सब्सक्राइब करें। उस पर मैं पूरा ब्रीफली इरफान खान के बारे में हर जानकारी, कहां से शुरू और कहां तक उनकी एक प्रकार से स्ट्रगल को लेकर हर चीज़ मैं आपके लिए बताऊंगा। आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं टेस्ट वीडियो पर। चालीस क्वेश्चंस का वीडियो, ये एमसीक्यू पैटर्न में वीडियो है। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा। देन आपको अपना आंसर बताना है। कम से कम पचास परसेंट से प्लस का स्कोर गेन करना है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप ये वीडियो देख सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, एक जोश और उम्मीद रहती है। उसके लिए आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, जिससे हमारी ये उम्मीद क्वेश्चंस आप तक पहुंचाने की हमेशा बनी रहे। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। मेरी तरफ से आपके लिए सिर्फ और सिर्फ बेस्ट ऑफ लक है। स्कोर आपको ईमानदारी से शेयर करना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार पूछा गया है, मदर्स डे कितनी तारीख को आता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मदर्स डे जो है ऑप्शन नंबर मई माह का दूसरा रविवार, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। मई माह का दूसरा रविवार जो है वो मदर्स डे कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखे, देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस हर साल तेईस अप्रैल को मनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। विश्व स्वास्थ्य दिवस 2020 की थीम क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस 2020 की theme support nurses and midwives, option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। गरुड़ पक्षी किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो गरुड़ पक्षी इंडोनेशिया का राष्ट्रीय प्रतीक है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। फागली उत्सव कहाँ मनाया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फागली उत्सव हिमाचल प्रदेश में मनाते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत का दूसरा नागरिक कौन होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के पहले नागरिक हैं राष्ट्रपति जी, दूसरे नागरिक हैं भारत के उपराष्ट्रपति जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सीवी रमन की मृत्यु कब हुई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सीवी रमन की मृत्यु 21 नवंबर 1970 में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग 11 का नया नंबर अब क्या बन गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग 11 का नंबर बन गया है ऑप्शन नंबर बी, राजमार्ग संख्या इक्कीस बावन ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है राजमार्ग संख्या इक्कीस बावन ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये सभी राजमार्ग यहां से होकर गुजरते हैं। विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। विश्व पेंगोलिन दिवस फरवरी के तीसरे शनिवार को हर साल मनाते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को कब फांसी दी गई है बताइए। चलिए देखते हैं। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 1931 में फांसी दी गई थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। ताजमहल के सुलेखक, ताजमहल के अंदर जो लेख लिखे हुए हैं, कैलियोग्राफर कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ताजमहल के सुलेखक, सुलेखक हैं, कैलियोग्राफर हैं, कैलीग्राफर हैं मोहम्मद अब्दुह। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। दुनिया की सबसे तंग घाटी कौन सी है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दुनिया की सबसे तंग घाटी है the Grand Canyon. Right answer है ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। लखनऊ घराने का दूसरा नाम क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो लखनऊ घराने का दूसरा नाम है पूरब घराना। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, पूरब घराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उत्तर प्रदेश का चुनार शहर जो है लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। सिरेमिक सिटी किसे कहा जाता है, उस शहर का नाम क्या है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सिरेमिक सिटी खुर्जा शहर को कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। दम पुख्त उत्तर प्रदेश में किसकी एक लोकप्रिय प्रक्रिया है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दम पुख्त व्यंजन पकाने की एक विधि है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय कब स्थापित किया गया था? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय 1916 में स्थापित हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। 2020 का ग्रैमी अवार्ड किसे मिला? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2020 का ग्रैमी अवार्ड बिली एलिश को मिला है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। सिक्किम को राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सिक्किम को राज्य का दर्जा वर्ष 1975 में प्राप्त हुआ। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। दुनिया का पहला 100% जैविक राज्य कौन सा है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दुनिया का पहला 100% जैविक राज्य सिक्किम, जो कि भारत में है। राइट आंसर हो जाएगा option number C Sikkim. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है वेणु शिल्प पुस्तक का संबंध किस कला से है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वेणु शिल्प बांस कला से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। ताइवान की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ताइवान की पहली महिला राष्ट्रपति साई इंग वेन है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ है? बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वर्तमान में मॉरिशस के राष्ट्रपति कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वर्तमान में मॉरिशस के राष्ट्रपति हैं Prithvi Raj Singh Roopun. Option number C सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। भारत के पहले chief of defence staff CDS कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के पहले chief of defence staff Bipin Rawat है। राइट आंसर है option number B. Important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। पहाड़ों की रानी किस शहर को कहा जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पहाड़ों की रानी मसूरी को कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अभी कौन सा शक संवत चल रहा है? लेटेस्ट अभी कौन सा शक संवत चल रहा है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वर्तमान में अभी जो है शक संवत 1942 चल रहा है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्रेगोरियन कैलेंडर की शुरुआत कब हुई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर की शुरुआत 1582 में हुई थी। Right answer option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। 15 अगस्त 2020 को कौन सा स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 15 अगस्त 2020 को सेवेंटी फोर्थ नंबर का चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। 2019 की मिस वर्ल्ड कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2019 की मिस वर्ल्ड है टॉनी एन सिंह। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश 2020 में कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश 2020 में अब्दुल कवी अहमद यूसुफ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के वर्तमान अध्यक्ष 2020 में कौन है? चलिए देखते हैं। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग 2020 के अध्यक्ष है professor Dhirendra Pal Singh. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्यक्ष कौन है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्यक्ष टेड्रोस अधानोम है। राइट आंसर है option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। 15 अगस्त 2020 के मुख्य अतिथि कौन होंगे बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 15 अगस्त 2020 में इनमें से कोई अतिथि नहीं होगा, अतिथि सिर्फ और सिर्फ गणतंत्र दिवस पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। 5 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 5 जनवरी को विश्व पक्षी दिवस मनाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। 6 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 6 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वयं सेवा दिवस मनाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। अ गैलरी ऑफ रास्कल्स पुस्तक के लेखक कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं। A gallery of rascals Ruskin Bond के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2019 किसे मिला बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2019 अमिताभ बच्चन को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। 2020 का फीफा विश्व कप में कितनी टीमें हिस्सा लेंगी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2022 के फीफा विश्व कप में 32 टीमें हिस्सा लेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ग्राम पंचायत का निर्वाचन कराना किस पर निर्भर होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ग्राम पंचायत का निर्वाचन राज्य सरकार कराती है। और यह है आपका सरप्राइज क्वेश्चन, मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो दोस्तों ये हमने जो 40 क्वेश्चंस किए हैं ये हर उस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें general awareness क्वेश्चंस आते हैं। आप अपने दोस्तों तक इस लिंक को ज़रूर शेयर करिएगा। साथ साथ अगर आप हमारे चैनल के नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। हमारे चैनल पर दिन भर में 3 वीडियो अपलोड होते हैं जिसका टाइमिंग मैंने आपको स्क्रीन पर दे दिया है। साथ साथ अगर आप पर डे करंट अफेयर्स का लेटेस्ट अपडेशन पाना चाहते हैं तो हमारे channel all exam guide guru 2.0 को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारा ऑफिशियल चैनल है जिस पर हम सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर्स के वीडियो मॉडल टेस्ट पेपर के रूप में अपलोड करते हैं।
पर डे के वीडियो आपको हर जगह मिल जाएंगे, लेकिन हम आपके लिए कम से कम 20 दिन का model test paper current affairs का बना के देते हैं। हर दिन 40 क्वेश्चन का मॉडल टेस्ट पेपर मिलता है, तो आपका रिवीजन भी होता है, नए क्वेश्चंस भी मिलते हैं और आपके लिए एक अच्छा क्वेश्चन बैंक भी मिल जाता है। तो ज़रूर चैनल सब्सक्राइब करें। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक ना किया हो तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा। उम्मीदें बहुत होती हैं, उस उम्मीदों को तभी जिंदा रखा जा सकता है जब उसको आप साथ दें। तो लाइक ज़रूर करें जिससे हमारी मेहनत सफल हो और इसी प्रकार की उम्मीद के थ्रू आगे हम वीडियो बनाते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहां रहिए ज़बरदस्त रहिए। अगले पार्ट में फिर से मुलाकात होगी। आप सभी का दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।